मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आपको दिखाया था किस तरह से हम अपने SBI account से किसी भी दूसरे SBI account में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं थ्रू ऑनलाइन sbi.com। आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं किस तरह से हम NEFT या फिर RTGS कर सकते हैं अपने अकाउंट से किसी भी अन्य बैंक के अकाउंट में थ्रू ऑनलाइन sbi.com। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हमें ओपन करना है अपनी गूगल क्रोम को और वहाँ पर टाइप करना है online S B I dot com. Online S B I dot com के पर्सनल बैंकिंग सेक्टर में लॉगिन करना है और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर अपनी यूज़र नेम, पासवर्ड और एक कैप्चा कोड। ये कैप्चा कोड एक नई फीचर है, ये एक सिक्योरिटी फीचर है जहाँ पर जो नीचे इमेज दिया हुआ रहता है उस इमेज को यहाँ पर हमें टाइप करना पड़ता है। तो चलिए फटाफट डाल लेते हैं अपनी यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड को। तो यहाँ मैंने यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चा कोड डाल लिया है। अब कर लेते हैं लॉगिन। लॉगिन करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू हम अपने अकाउंट से किसी भी दूसरे बैंक के अकाउंट में पैसे को कैसे NEFT या फिर RTGS करके ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए हमें जो अपनी दूसरी वाली ऑप्शन है पेमेंट एंड ट्रांसफ़र, उस ऑप्शन को क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम शॉर्टकट तौर पर जा भी सकते हैं अदर बैंक ट्रांसफ़र, अन्य बैंकों का खाता, लेकिन मैं आपको बाय प्रोसेस टू प्रोसेस दिखाऊंगा जिससे कि आपको आसानी होगी फ्यूचर में भी अपने अकाउंट से किसी भी दूसरे बैंक के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए। यहाँ पर हमें तीन ऑप्शन को मेनली यहाँ पर हमारी यूज होगी। पहला वाला ऑप्शन है quick transfer, दूसरा वाला है एड एंड मैनेज beneficiary और तीसरा वाला यहाँ देख सकते हैं आउटसाइड SBI की जो ऑप्शन है वहाँ का जो पहला वाला ऑप्शन है अदर बैंक ट्रांसफ़र। ये तीनों quick transfer हमें तभी इस्तेमाल करना पड़ता है जब हमारे जो भी beneficiary है वो ऐड ना हुई हो, और beneficiary को कैसे ऐड करते हैं उसके लिए आपको मैं वीडियो के आगे में दिखाऊंगा। ये सेकेंड स्टेप है। सबसे पहले जान लेते हैं quick transfer हम कैसे कर सकते हैं। तो ये quick transfer की पेज ओपन हो गई है। यहाँ पर लिखा ही हुआ है विदाउट एडिंग beneficiary. यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन है वो है हमारे अकाउंट नंबर, मतलब हमारी अकाउंट नंबर से पैसे डेबिट हो जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले तो मुझे beneficiary नेम देना पड़ेगा, उसके बाद beneficiary की अकाउंट नंबर और beneficiary की अकाउंट नंबर को फिर से री एंटर करना है। beneficiary मतलब वो व्यक्ति जिसके अकाउंट में मुझे पैसे को ट्रांसफ़र करना है। यहाँ पर जो सिलेक्ट ऑप्शन है यहाँ पर मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा अदर बैंक ट्रांसफ़र, क्योंकि ये अन्य बैंक में मुझे ट्रांसफ़र करना है। तो उसके लिए मुझे ज़रूरत पड़ेगी beneficiary के बैंक के ब्रांच की IFSC detail. IFSC code हमें हमारे पास होनी आवश्यक है अगर हम दूसरे बैंक की ATM में पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं।
अगर ट्रांसफ़र करने के लिए हमारे पास यहाँ पर दो ऑप्शन हो गए, एक तो IMPS और NEFT। तो लेकिन मुझे यहाँ पर NEFT ही सिलेक्ट करनी होगी और अमाउंट मुझे यहाँ डालना है और पर्पस मुझे यहाँ सिलेक्ट कर लेना है। डिपॉजिट इन्वेस्टमेंट एक कॉमन पर्पज़ है, लेकिन अदर्स अगर मैं चाहूँ कि यहाँ पर अदर्स सिलेक्ट करूँ तो अदर्स सिलेक्ट करने पर मैं यहाँ लिख सकता हूँ transfer to ABC account और जिस भी अकाउंट में मैं ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ। यहाँ आप गौर कीजिएगा, नोट करके रख लीजिएगा, हम एक दिन में quick transfer के थ्रू मैक्सिमम एक अकाउंट में पच्चीस हज़ार रुपये तक ही ट्रांसफ़र कर सकते हैं मैक्सिमम, और एक बारी में हम मैक्सिमम टेन थाउजेंड रुपीज़ तक ही ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इसे आप नोट करके रख लीजिएगा। यहाँ पर मुझे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, उसके बाद सबमिट क्लिक करना है। सबमिट को क्लिक करने के बाद एक ओटीपी आएगी हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। नेक्स्ट स्क्रीन में ओटीपी को डाल देना है और उसके बाद अकाउंट से पैसे तुरंत ही अदर बैंक के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी, मतलब beneficiary के अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगी। उसके बाद फिर से मुझे पेमेंट्स एंड ट्रांसफ़र ऑप्शन में जाना है। अब अब मुझे सीखना है कि हम beneficiary को कैसे ऐड कर सकते हैं और ये beneficiary किस काम में आता है। इसके लिए मुझे दो नंबर वाले ऑप्शन में जाना है, ऐड एंड मैनेज beneficiary, और यहाँ पर जाकर सबसे पहले मुझे यहाँ पर डालना होगा मेरी इंटरनेट बैंकिंग की प्रोफाइल पासवर्ड को। प्रोफाइल पासवर्ड को यहाँ मैं फटाफट डाल लेता हूँ। प्रोफाइल पासवर्ड को डालने के बाद यहाँ पर ऑप्शन, सारे ऑप्शंस खुल जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं beneficiary को ऐड करने की स्क्रीन आ गई है। यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन है वो SBI beneficiary को ऐड करना है और जो दूसरा वाला ऑप्शन है वो अदर बैंक की beneficiary को ऐड करने वाला ऑप्शन है। तो यहाँ पर मुझे ये दूसरे ऑप्शन को क्लिक करना पड़ेगा। इसको क्लिक करने के बाद आप देखिएगा पूरी की पूरी पेज ओपन हो जाएगी। अब यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, ऐड, मॉडिफाई, डिलीट, व्यू और अप्रूव। मुझे ऐड करना है, अगर मैं beneficiary को ऐड करना चाहूँ तो यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। नेम देना होगा, अकाउंट नंबर देना होगा, फिर से कंफर्म करना होगा, एड्रेस देना होगा। फिर यहाँ पर मुझे IFSC code को सिलेक्ट कर लेना है और IFSC code भी डाल देनी है उस ब्रांच की जिस ब्रांच के अकाउंट में मुझे ट्रांसफ़र करना है अपने पैसे को। अन्य बैंकों के अगर अकाउंट में हम पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो IFSC code वहाँ पर कंपलसरी है। फिर यहाँ पर यहाँ पर मुझे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है और एक्सेप्ट करने के बाद फिर सबमिट कर देना है और सबमिट करने के बाद OTP आएगी। OTP आने के बाद, डालने के बाद मेरी जो भी beneficiary है वो ऐड हो जाएगी। यहाँ पर एक बात आप ध्यान रखिएगा, अगर हम beneficiary को सुबह छः बजे से रात के आठ बजे के बीच ऐड करते हैं तो within four hours beneficiary same day add हो जाएगी। और अगर हम beneficiary को आठ बजे के बाद करते हैं तो रात के, तो अगले दिन के सुबह आठ बजे के बाद ही beneficiary ऐड होगी और एक दिन में हम सिर्फ एक ही beneficiary को ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम अगर चाहे तो beneficiary को ऐड और डिलीट कर सकते हैं इसी ऑप्शन में जाकर।
अब चलिए सीख लेते हैं तीन नंबर वाली option, other bank transfer. Other bank transfer में करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, इसके क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना पड़ता है I M P S, R T G S और NEFT। यहाँ आप देख सकते हैं RTGS, यहाँ पर RTGS ऊपर में दिया हुआ है, ट्रांसफ़र अमाउंट मिनिमम टू लाख और मैक्सिमम यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं है और क्रेडिट हो जाती है दो घंटे के अंदर। और अगर NEFT करना चाहे तो NEFT को हम दस लाख तक कर सकते हैं, मिनिमम कुछ भी लिमिट नहीं है और ये जो पैसे है ये क्रेडिट होने पर थोड़े सी समय लेती है। तो समय पकड़ लीजिए मैंने NEFT सिलेक्ट कर ली है। तो NEFT को सिलेक्ट करते के साथ मैं प्रोसीड करता हूँ और प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर अगर मैंने कोई एक beneficiary ऐड की हुई होती है हुई है तो ये beneficiary यहाँ पर आ जाएगी और beneficiary आने के बाद मैं अपने पैसे को वहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। मुझे सिंपल अब beneficiary को सिलेक्ट कर लेना है, अमाउंट डाल देना है और उसके बाद सबमिट कर देना है। और सबमिट करने के बाद एक ओटीपी आएगी हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर और ओटीपी को डालने के बाद तुरंत ही हमारे अकाउंट से पैसे डेबिट हो जाएंगे और थोड़ी देर बाद beneficiary के अकाउंट में पैसे डल जाएंगे। यहाँ पर मैंने beneficiary ऐड नहीं की हुई है किसी भी दूसरे बैंक की अकाउंट में की, तो इसीलिए यहाँ पर beneficiary शो नहीं कर रही है। और आप जो मैंने इससे पहले वाले जो आपको ऑप्शन दिखाया ऐड एंड मैनेज beneficiary, वहाँ पर अगर आपने एक beneficiary ऐड की हुई होगी तो यहाँ पर वो beneficiary शो करेगी। तो इस तरह से हम अन्य बैंक के अकाउंट में पैसे डाल सकते हैं अपने SBI account से by using online S B I dot com.
तो इस तरह से हम अपने SBI account से किसी भी दूसरे बैंक के अकाउंट में थ्रू NEFT या फिर RTGS करके अपने पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा और अगर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.